Hello friends, good morning, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, आज मैं जो फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में यूज़ करूँगी फ्रेंड्स, उसके हमारे प्लांट पे बहुत ही फ़ायदे हैं फ्रेंड्स। अगर आपका कोई प्लांट की पत्तियाँ झड़ रही हैं, आपने रिपोर्ट किया है, ये देखिए मैंने रिपोर्ट किया था फ्रेंड्स, और इसकी पत्तियाँ अपराजिता की सारी ही झड़ गई हैं। जो दूसरा है वो हेल्दी प्लांट है। अगर आपके प्लांट की पत्तियाँ झड़ रही हैं, पीली हो रही हैं फ्रेंड्स, और पेस्ट भी लगा है आपके प्लांट में, मिलीबग एफिड्स कुछ भी, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा आज फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड भी बोल सकते हैं उसको, तो तैयार किया है फ्रेंड्स, वही मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और वो बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड और फर्टिलाइज़र है फ्रेंड्स, और वो माली का ही बताया हुआ है और वो मैंने यूज़ किया है पहले, उसके अच्छे रिजल्ट्स हुए मिले हैं मुझे, तो इसलिए मैं दोबारा उसको यूज़ कर रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है क्योंकि वो नेचुरल है, ऑर्गेनिक है। और ये देखिए मेरे भी इधर गुड़हल पे भी थोड़ी सी मिलीबग लगी है फ्रेंड्स, और इसके लिए भी मैं इस पर स्प्रे करूँगी। और उसको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, यही सावधानी रखनी है कि आप उसको धूप के टाइम ही स्प्रे करें प्लांट पे। अगर आपके प्लांट्स पर धूप है तभी आप उसको स्प्रे कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर हम जो पेस्टिसाइड यूज़ करते हैं प्लांट पे स्प्रे, वो इवनिंग में या मॉर्निंग में करते हैं, तो ये आपको धूप के टाइम ही करना है। ये देखिए मेरे सुख शांति प्लांट पे भी मिलीबग अभी शुरू हुई है लग, लगनी, तो मैं इसको अभी से इसको क्योर करूँगी और जितनी जल्दी हो सके आप इसको क्योर कर सकते हैं। यह है मेरा आज का फर्टिलाइज़र फ्रेंड्स, ये है मांड, बॉयल्ड Rice Water. जो भी आप राइस बनाते हैं बॉयल और जो निचोड़ कर पानी निकलता है वो ही है ये फ्रेंड्स। इसको आप फ्रेश यूज़ कीजिए, ठंडा होने के बाद आप इसको स्टोर मत करिए फ्रेंड्स। तो ये मैंने लिया है और इसके हमारे प्लांट पे बहुत ही फ़ायदे हैं, मैं फ़ायदे बाद में गिनाऊंगी फ्रेंड्स। तो ये पहले मैं इसमें कैसे तैयार करना है इसको, इसमें एक चम्मच मैंने हल्दी, एक चम्मच से कम है ये हल्दी मिलाई है। आप इसमें हल्दी ज़रूर मिलाइए क्योंकि ये बहुत ही अच्छा एक फर्टिलाइज़र कम पेस्टिसाइड बन के तैयार होने वाला है। तो हल्दी में बहुत सारे गुण हैं फ्रेंड्स, हल्दी एंटीसेप्टिक, एंटीफंगल, एंटीबैक्टीरियल है और इसमें अच्छी मात्रा में बहुत सारे फाइबर, विटामिन्स हैं फ्रेंड्स और कॉपर। तो इसको हमारे प्लांट पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स है, इससे पेस्ट बिल्कुल भी हमारे प्लांट पे ख़त्म हो जाते हैं। आप मिट्टी में भी एक एक चम्मच हल्दी डाल सकते हैं। दूसरी चीज़ मैंने दही ली है फ्रेंड्स, दही भी हमारे प्लांट के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और ये हमारे प्लांट पे बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इस दही का। तो इसमें चार चम्मच मैं दही लूँगी। उसके बाद ये इतना अच्छा फर्टिलाइज़र बन के तैयार होगा फ्रेंड्स, इसका कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कोई भी चा, चाहे आप ज़्यादा भी डाल दें प्लांट में तो कोई भी इसका नुकसान आपके प्लांट पे नहीं होगा, क्योंकि पूरी तरह से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड है। तो ये देखिए इसको आप अच्छी तरह से मिलाइए और मिलाने के बाद इसको छानना है फ्रेंड्स। आप चाहे तो कपड़े में से छान सकते हैं या फिर छन्नी में भी छान छान सकते हैं। और स्प्रे करना है तो आप इसको कपड़े में ही छानिए फ्रेंड्स, क्योंकि स्प्रे बॉटल से स्प्रे करते हैं फ्रेंड्स तो उसमें थोड़ा फंसने का डर रहता है, उस नोज़ल में फंस जाता है कण, क्योंकि इसमें फ़ैट है।
तो फैट के कण फंस जाते हैं उसमें। तो ये आप इसको अच्छी तरह से कपड़े में छानिए। लेकिन मैं दूसरी बोतल से स्प्रे करूँगी, इसलिए मैंने छन्नी में ही छान लिया है इसको। तो आप इसको अच्छी तरह से छान कर अपने प्लांट्स में भी यूज़ कर सकते हैं और स्प्रे तो कर ही सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बहुत सारे आपको बहुत अच्छे इससे अद्भुत परिणाम मिलेंगे आपके प्लांट पे, मतलब देखने को मिलेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं इसके। अब ये फर्टिलाइज़र बन के तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। बात करेंगे राइस, Rice Water में फ्रेंड्स बहुत अच्छी मात्रा में एनपीके का सोर्स है, nitrogen, phosphorus, potassium, starch, carbohydrate और बहुत सारे मनी मोर, उसमें बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे न्यूट्रिशंस हैं। मतलब अब कहने के मतलब ये है कि चावल का पानी हमारे प्लांट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। और दही, दही तो अपने आप में ही फ्रेंड्स बहुत अच्छा एक पेस्टिसाइड भी कह सकते हैं और फर्टिलाइजर में फर्टिलाइजर भी कह सकते हैं। इसमें भी nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, lactic acid और अमीनो एसिड होता है फ्रेंड्स। ये हमारी मिट्टी की पीएच लेवल को भी सुधारता है। पीएच लेवल इससे बहुत ही बैलेंस हो जाता है और मिट्टी में जाकर ये बहुत ही अच्छे जो बैक्टीरिया होते हैं, अच्छे गुड बैक्टीरिया, उनको बढ़ाने में मदद करता है और बैड बैड बैक्टीरिया को ये ख़त्म करता है। मतलब मिट्टी में जो केचुए वगैरह होते हैं वो इससे बहुत अच्छे उनकी ग्रोथ होती है, तो वो हमारी मिट्टी की उर्वरक क्षमता उससे बढ़ती है। तो ये देखिए मैंने तैयार कर लिया है। ये मैंने हाफ़ लीटर पानी होगा और इसमें मैंने 10 एम एल के आसपास ही मिलाया है, बस इतना मिलाना है, 10-15 एम एल। और फिर आप इसको इस बोतल से करूँगी मैं स्प्रे, क्योंकि दूसरी बोतल में मेरे स्प्रेयर थोड़ा तो ख़राब है फ्रेंड्स, तो मैं इसमें मैंने छेद करके बोतल में बनाया हुआ है, तो इसी से मैं सारे प्लांट पे इधर जितने में भी मेरे फंगस वगैरह, एफिड्स वगैरह या मिलीबग लगा है एक दो प्लांट में, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस मिलीबग है, तो वो मेरा इससे ख़त्म हो जाएगा। और अगर पत्तियां जल रही हैं, सूख रही हैं, तो भी ऐसा नहीं है कि आप एफिड्स या फंगस वगैरह कुछ लगाए तभी करना है, आप इसको ऐसे ही अपने प्लांट पे करिए, पत्तियां बहुत ही चमकदार बनेंगी और बहुत ही ग्रीन बनेंगी इससे पत्तियां। मतलब इसके फ़ायदे हैं फ्रेंड्स हमारे प्लांट पे बहुत ज़्यादा है। पत्तियों को ये ग्रीन करता है, आपकी पत्तियां प्लांट की ग्रीन शाइनी बनेंगी। और फ्रेंड्स जो माइक्रो बैक्टीरिया को बढ़ाता है, ये पीएच लेवल को सुधारता है, हमारी मिट्टी की जो सॉइल की पीएच बैलेंस करके रखता है उसको। और ये फ्रेंड्स मिट्टी को भुरभुरा बनाता है, मतलब मॉइस्ट रख, हमारी सॉइल को बहुत ही सॉफ्ट बनाता है उसको। तो मिट्टी में इसको यूज़ कर सकते हैं आप। और ये हमारे जब ये फर्टिलाइज़र आपको मिट्टी में देना है फ्रेंड्स, तो थोड़ी गीली मिट्टी में ही दीजिए। सॉइल को आपको गीला रखना है, ऐसा नहीं कि सूखी मिट्टी है बिल्कुल आप ये फर्टिलाइज़र डाल दें, तो उससे कोई असर नहीं होगा हमारे प्लांट पे। तो ये देखिए अब मैं मिट्टी के लिए तैयार कर रही हूँ फर्टिलाइज़र कैसे देना है। ये मैंने एक लीटर पानी लिया है और इसमें इसका हाफ मैं मिला लूँगी फ्रेंड्स।
मतलब इसका कुछ भी हमारे प्लांट पे साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। ये देखिए, ये एक लीटर से ज़्यादा हो चुका होगा अब। अब इसको तैयार कर लिया है फर्टिलाइज़र को, आप अपने हर प्लांट में इसको दे सकते हैं। और इसको धूप वाले प्लांट में जैसा मैंने बताया देना है, मिट्टी को धूप लगनी चाहिए ये फर्टिलाइज़र देने के बाद। तो आप इसको करी प्लांट में दीजिए, जो भी फ्लावरिंग प्लांट हैं, फ्रूटिंग प्लांट हैं, उनमें सब में दे सकते हैं। इसके बहुत ही बेस्ट रिजल्ट हैं हमारे प्लांट पर फ्रेंड्स। तो मैंने इसके फ़ायदे आपको बता दिए हैं फ्रेंड्स, और इसको आप 10-15 दिन में रिपीट कर सकते हैं, क्योंकि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट तो होंगे ही नहीं, बिल्कुल 100% है, बेस्ट फर्टिलाइज़र है ये। आप इसको इधर किसी भी प्लांट में दे सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो कैसी लगी, ये जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्त।